कोरोना महामारी की इस दूसरी लहर ने इस देश में बड़ी विकराल स्थिति उत्पन्न कर दी है, जिसके चलते इस देश के सभी लोगों में भय का माहौल बन गया है। यह बीमारी काफी घातक साबित हो रही है। इसी के चलते सरकार ने COVID vaccine लगाने की मुहिम शुरू की है और इस बढ़ते डर को देखते हुए सरकार ने एज लिमिट भी कम कर दी है। पहले दोस्तों 41 साल से ज्यादा के उम्र वाले लोगों को COVID vaccine लगानी जरूरी समझी जाती थी, लेकिन बढ़ते डर को देखते हुए सरकार ने 18 से ऊपर वालों को भी COVID vaccine लगाने के लिए कहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अविरल और आप देख रहे हैं घूमो जी प्रेजेंट्स the Hindi TV. आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने आप कैसे इस कोरोना वायरस से बच सकते हैं और वो भी वैक्सीन लगवाकर। आपको वैक्सीन लगाने के लिए स्वयं ही रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके लिए कहीं और आपको जाने की जरूरत नहीं है। यह वीडियो उन लोगों के लिए लाभप्रद होगी जिन लोगों को पता नहीं है कि वैक्सीन लगाने के लिए रजिस्ट्रेशन कहां और कैसे किया जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं COVID vaccine के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को, जो बिल्कुल ही सरल है। आप सिंपल अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं और वीडियो देख रहे हैं, प्लीज लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। देखिए दोस्तों, अब हम शुरू कर रहे हैं COVID vaccine लगाने की रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को, जो इतनी सरल है कि आप अपने मोबाइल से भी इस प्रक्रिया को सिंपली कर सकते हैं। आपको कहीं पे भी रजिस्ट्रेशन करा के जाने की जरूरत नहीं है। आपको अपने मोबाइल पे गूगल पे लिखना है cowin.gov.in। जी हाँ दोस्तों, C O W I N dot G O V dot in website आपने लिखनी है। जैसे ही आप cowin dot G O V dot in search करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यह वेबसाइट भारत सरकार की है, जहां से आपको यह भी पता लग रहा है कि कितनी डोसेज कितने लोगों ने लगवा चुके हैं, कितनी दूसरी डोज लग चुकी है, कितनी वैकेंट है और कितने मेल ने लगवाई है और कितने फीमेल ने लगवाई है। सारा डाटा यहां पर आपको दिखाई दे रहा है। अब हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन की। रजिस्ट्रेशन के लिए सिंपल आपने ऊपर येलो कलर का लिखा है रजिस्टर्ड ऑब्लिक साइन इन। हम साइन इन करेंगे। साइन इन पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन खुल के आएगी। इस स्क्रीन में दो विकल्प आपको दिए हैं, arogya setu app और आपको साइन इन करना। आज मैं आपको रजिस्टर्ड साइन इन से डायरेक्ट करना बताऊंगा, जिससे आप अपना कोरोना वैक्सीन लगवाने का रजिस्ट्रेशन सिंपल कर सकते हैं। arogya setu app से भी जिन लोगों ने डाउनलोड किया है वहां से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन ये प्रक्रिया बिल्कुल सिंपल है।
एंटर योर मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो भी आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे वो करेक्ट होना चाहिए, बिकॉज उस पर एक ओटीपी आएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने मोबाइल नंबर डाला है, अब हमें गेट ओटीपी करना है। गेट ओटीपी करते के साथ ही कुछ सेकंड आपको मिलेंगी, उन सेकंडों के अंदर ही आपको अपना ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर पर आया है वो आपको दर्ज करना है। दोस्तों ध्यान रहे, जो टाइम आपको दिया गया है ओटीपी का, उसी टाइम के अंदर अपना ओटीपी दाखिल करें। उसके बाद वेरीफाइड एंड प्रोसीड। जैसे ही आप अपना ओटीपी डालेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक स्क्रीन खुल के आएगी। इस स्क्रीन पर लिखा है you can registered four member with one mobile number. जी हाँ दोस्तों, एक मोबाइल नंबर के साथ आप चार मेंबर भी रजिस्टर्ड हो सकते हैं। यानी कि आपके परिवार में अगर चार लोग हैं तो चारों को अलग-अलग रजिस्टर्ड करने की जरूरत नहीं है, एक ही मोबाइल नंबर पर आप चार लोगों को ले सकते हैं, चाहे वो आपके परिवार के हों या ना हो। इसके अलावा दोस्तों रजिस्टर्ड मेंबर पे आपने क्लिक करना है। रजिस्टर्ड मेंबर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन खुल के आ रही है। इसके अंदर सबसे पहला ऑप्शन है photo ID proof. Photo ID proof में Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport और पेंशन पासबुक, इन पांचों में से आप कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं। मैं ले रहा हूं आधार कार्ड। उसके बाद आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। आधार कार्ड नंबर आप जैसे ही एंटर करें वो करेक्ट होना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखें। जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है, मैं यहां पर एक आधार कार्ड नंबर डाल रहा हूं। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद name of Aadhaar card, Aadhaar card पे जो भी नाम है वो आधार कार्ड का नाम आप यहां पर टाइप कर दें। उसके बाद आप अपना जेंडर सेलेक्ट करें, मेल या फीमेल, और डेट ऑफ बर्थ, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट करें और रजिस्टर पे क्लिक करें। सिंपल सा है, इनवेल इंडिविजुअल रजिस्टर्ड सक्सेसफुली। ये देखिए दोस्तों, आप सक्सेसफुली हो चुके हैं। मैंने यहाँ पर वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें मैंने केवल अपना Aadhaar card, mobile number, date of birth भरी और मैं रजिस्टर्ड हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर सब कुछ आ रहा है। इसके बाद dose one appointment note schedule, यहाँ लिखा है शेड्यूल। शेड्यूल पे जाके आप क्लिक करेंगे तो आप अपना डिस्ट्रिक्ट या अपना पिन कोड सर्च करके आप जहां भी नजदीकी अस्पताल में आपके COVID vaccine लग रही है वहां पर अपना अस्पताल का नाम चूज करें और अपनी वैक्सीन का टाइम को देख लें। यही दोस्तों, ये एक सिंपल सी प्रक्रिया थी। जैसे मैंने आपको बताया, एकदम ही हम रजिस्टर्ड हो चुके हैं। इस मोबाइल नंबर पर विनय गुप्ता नाम के एक शख्स का, एक व्यक्ति का मैंने रजिस्ट्रेशन किया था, जिनकी डेट ऑफ बर्थ मैंने डाली, मोबाइल नंबर डाला, आधार नंबर डाला और सिंपल से उनका रजिस्ट्रेशन हो गया। अब बात आती है कि उनको वैक्सीन कहाँ लगवानी है। शेड्यूल पर आप क्लिक करेंगे तो शेड्यूल पे आपको अपना पिन कोड डालना है जहां आप रहते हैं, या आप जिस भी जगह हो, ऐसा नहीं है कि आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में ही वैक्सीन लगेगी, आप पूरे भारत में कहीं पर भी वैक्सीन लगवा सकते हैं। आपको अपना डिस्ट्रिक्ट वगैरह चूज करना है और अपनी वैक्सीन को लगवा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये पूरी प्रक्रिया थी cowin.gov.in की, जहां आप कोविड की वैक्सीन का रजिस्ट्रेशन खुद भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस कोरोना महामारी के चलते बढ़ते क्रम में जल्दी ही कोरोना वैक्सीन लगवाएं। 18 से प्लस वाले आयु को सभी को कोरोना वैक्सीन लगवानी जरूरी है और लगवा भी लेनी चाहिए। दोस्तों, मेरा सभी से आग्रह है कि घर से जब भी निकलें जब आपको कोई आवश्यक काम हो। सरकार द्वारा लगाए गए सभी राज्यों के लॉकडाउन और कर्फ्यू का नियमों का पालन करें और कोरोना वैक्सीन जरूर लगवाएं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं जल्दी, तब तक देखते रहिए घूमो जी।